हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आप सभी के अपने चैनल Apna Ghar Construction में। जैसा कि आज आप लोग देख सकते हैं, डायरेक्ट मैं अपने मोबाइल स्क्रीन पे आ चुका हूं और JSW स्टील्स का आपको लोगो दिख रहा होगा और कुछ नंबर ऑफ बार्स दिख रहा होगा। तो आज हम लोग JSW स्टील्स का रेट अगस्त मंथ का डिस्कस करने वाले हैं। अगर आज आप मार्केट खरीदने जाते हैं JSW steel तो किस रेट में आपको मिलने वाला है, तो इसी बात को हम लोग डिस्कस करेंगे। एट एम एम से लेके पच्चीस एम एम तक किस रेट में मिलेगा और पर लास्ट में परसेंटेज डिस्काउंट आपको मिनिमम कितना मिलना चाहिए, ये भी लास्ट में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो बहुत ही हेल्पफुल वीडियो होने वाला है दोस्तों, तो वीडियो को आप सभी कंप्लीट देखें और पूरा कंप्लीट में वीडियो में बने रहें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो हम लोग स्टार्टिंग पार्ट पर चल लेते हैं, जहां हमारा छः एम एम से हम लोग का स्टार्ट हो रहा है इसमें। तो छः एम एम का देख सकते हैं, छः एम एम का जो रेट है दो सौ बयालीस रुपये पर पीस ये रेट दिया हुआ है, ठीक है। तो आपको केजी पता होना चाहिए एक बार कितने केजी का होता है, तो वो हमारा two point six six seven K G का होता है छः एम एम का बार। तो पर केजी जो आपको पड़ने वाला है वो नब्बे पॉइंट सेवन रुपये पर केजी आपको छः एम एम का बार पड़ने वाला है। और पिछले मंथ का रेट अगर देखिएगा तो पिछले मंथ का रेट जो था दो सौ उनचालीस रुपये रेट था एक बार का, मतलब तीन रुपये पर बार रेट JSW का इंक्रीज हो चुका है और टाटा स्टील्स का भी रेट इंक्रीज हुआ था। तो पर केजी जो पिछले मंथ था वो उनासी पॉइंट सिक्स रुपये पर केजी था। एट एम एम का देखिए तो चार सौ बारह रुपये अभी रेट है और चार सौ सात रुपये पिछले मंथ था, तो पाँच रुपये पर केजी के हिसाब से बढ़ गया। लगभग केजी में जाइएगा तो एक रुपये पर केजी के हिसाब से बढ़ गया। अभी जो है छियासी पॉइंट नाइन वन रुपये पर केजी है, पिछले मंथ पचासी था, ये लगता है मिस्टेक से लिखा गया, पचासी पॉइंट नाइन रुपये पर केजी पिछले मंथ था। तो एक रुपये पर केजी से दिख रहा है यहाँ चार सौ बारह रुपये अभी रेट है, चार सौ सात रुपये, तो पाँच रुपये बढ़ चुका है पर पीस। तो एक बार का वेट होता है फोर पॉइंट सेवन के जी, तो एक रुपये पर केजी के हिसाब से एट एम एम का भी JSW का रेट इंक्रीज हो गया अगस्त महीने में। अभी आने वाले महीने में और भी रेट इंक्रीज होने वाला है, चाहे वो आप टाटा का खरीदें या JSW का खरीदें, जिंदल का खरीदें, सील स्टील्स का खरीदें, टॉप ब्रांड जो भी इंडिया में हमारा चलता है, जो इंडिया लेवल पे, तो उसका रेट लगातार इंक्रीज होने वाला है। तो आगे चलते हैं हम लोग, आगे चलेंगे हम लोग, देख सकते हैं हम लोग टेन एम एम का, टेन एम एम का रेट कितना है, छः सौ बत्तीस रुपये टेन एम एम का रेट है। और वेट जो टेन एम एम का होता है seven point four zero seven K G का एक बार होता है, इसीलिए आपको पचासी पॉइंट थ्री रुपये पर के जी आपको टेन एम एम मिलने वाला है। जो रेट पिछले मंथ था छः सौ तेईस रुपये था, तो देख सकते हैं सात दो नौ रुपये इंक्रीज हो गया पर बार आपको दस एम एम का, तो चौरासी पॉइंट एक रुपये पर के जी था, एक रुपये से भी ज़्यादा, एक रुपये बीस पैसा इंक्रीज हो चुका है, ठीक है। आपको टेन एम एम का, ट्वेल्व एम एम का देख सकते हैं आठ सौ पंचानवे रुपये रेट है और पर के जी आपको तिरासी पॉइंट नाइन रुपये पर के जी आपको मिलने वाला है। एक बार का वेट बारह एम एम का ten point six six seven K G का होता है और पिछले मंथ जो रेट था कितना था, तिरासी पॉइंट नाइन रुपये पर के जी, ये कॉलम है, ठीक है। इसमें भी आप देख सकते हैं कितना का, इसमें भी आपको आठ सौ पंचानवे रुपये है और इस मंथ आठ सौ तिरासी रुपये है, तो मतलब एक बारह रुपये पर के जी इंक्रीज़ हो गया है, तो एक रुपये बीस पैसा के आसपास ये भी इंक्रीज़ हुआ है, ठीक है। तो रेट में लगभग एक रुपये से ज़्यादा ही रुपये पर के जी इंक्रीज़ हुआ है। और बार में जाइएगा तो जितने के जी का बार होता है, जैसे सात के जी का होता है तो इसमें देख सकते हैं आप नौ रुपये का इंक्रीज़ हुआ है, साढ़े सात के जी का होता है तो इसमें साढ़े दस ग्यारह के जी के लगभग का होता है तो इसमें इंक्रीमेंट जो है बारह रुपये का इंक्रीमेंट है, मतलब एक रुपये पर के जी से ज़्यादा इंक्रीमेंट है। अभी तक अगर दोस्तों वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर लें। अब हम लोग चलेंगे सोलह एम एम पे। सोलह एम एम पर देख सकते हैं पंद्रह सौ तिरानवे रुपये रेट है, है और अठारह पॉइंट नाइन सिक्स के जी का आपको एक बार होता है सोलह एम एम का। चौरासी रुपये पर के जी आपको मिल जाएगा सोलह एम एम। बीस एम एम कितना है, चौबीस सौ नब्बे रुपये रेट अभी चल रहा है और उनतीस पॉइंट सिक्स के जी का एक बार होता है, चौरासी रुपये के जी ये भी मिल जाएगा आपको, ठीक है। पिछले मंथ दोनों बार का रेट जो था पंद्रह सौ इकहत्तर रुपये इसका रेट था, तो ये बाईस रुपये करके इंक्रीज़ कर गया पार पर बार सोलह एम एम का। और जहाँ देखें बीस एम एम का तो बीस एम एम लगभग इंक्रीज़ कर गया आपको चौंतीस रुपये, चौंतीस रुपये करके पर बार इंक्रीज़ कर गया। देख सकते हैं बिरासी पॉइंट एट एट रुपये पर के जी था, ये बिरासी पॉइंट एट रुपये पर के जी था, तो लगभग एक रुपये बीस पैसा के आसपास इंक्रीज हो गया है, ठीक है। तो एक रुपये से ज़्यादा करके ही इंक्रीज हुआ। बीस एम एम तक का रेट आप लोग देख चुके हैं। अगर आप लोग डाया पता हो और केजी कैसे निकालते हैं, कितने केजी का पार होगा, तो उस तर अगर वो सीखना चाहते हैं तो पहले इससे पहले हम लोग वीडियो उस पर बना चुके हैं, तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप लोग सीख सकते हैं। तो पच्चीस एम पे जब हम लोग चलते हैं, पच्चीस एम का देख सकते हैं अड़तीस सौ इक्यासी रुपये रेट है। एक बार का वेट जो होता है वो छियालीस पॉइंट टू के जी का है, जो आपको तिरासी पॉइंट एट रुपये पर के जी आपको मिलने वाला है पच्चीस एम एम का। और पिछले मंथ रोड जो रेट था कितना था, बेरासी पॉइंट नाइन रुपये पर के जी, तो मतलब एक रुपये वन पॉइंट टू रुपये पर के जी का बढ़ोतरी देखने को पच्चीस एम एम भी आप सभी को मिल रहा होगा। तो आ, इस वीडियो में यहीं तक। आशा करता हूं आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप चैनल मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, क्योंकि इसी तरह के वीडियोस लगातार मैं अपने चैनल पे आप सभी के लिए हेल्पफुल लाता रहता हूं। तो इसीलिए बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।